Hey guys, welcome to Source Point. आज हम लोग डिस्कस करेंगे BPSC के बारे में। ये हमारी सिक्स पार्ट हो गई BPSC की सीरीज़ चल रही है जिसमें कि मैं आपके सारे क्वेरीज को पूरा कर रही हूँ। तो आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि मेरी स्ट्रैटेजी GS one paper, अब हम लोग मेंस की तरफ बढ़ चुके हैं। प्रीलिम्स की मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ, प्लीज़ देख लीजिए यहाँ आई बटन पर क्लिक करके। ये GS one के बारे में हम लोग समझेंगे कि GS one में Shortcuts क्या है। मैं आपको Shortcuts बताऊँगी कि किस तरीके से आप लोग कम टाइम में ज़्यादा मेहनत करके आप लोग ज़रूर GS one में अच्छे मार्क्स ला सकते हो। साथ ही पहले हम लोग डिस्कस करेंगे पूरे होल Syllabus, क्योंकि आप लोग को Syllabus से रिलेटेड काफ़ी इश्यूज आ रहे हैं। तो ठीक है, मैं GS one, GS two और ऑप्शन से रिलेटेड सारे Syllabus आप लोग के साथ डिस्कस करूँगी। Then यहाँ पे बुक लिस्ट डिस्कस करूँगी और इसी के साथ मेरी स्ट्रैटेजी भी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे डिटेल Syllabus देखेंगे कि Syllabus क्या है। GS one में आपको तीन सब्जेक्ट देखने को मिलेगा। एक हमारी हिस्ट्री होती है, हिस्ट्री के साथ आपका ancient, medieval, modern plus art and culture. Second आपको करंट अफेयर्स देखने को मिलेगा, करंट अफेयर्स में नेशनल एंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस दोनों। थर्ड होता है स्टैटिस्टिकल एनालिसिस, जिसमें आपका ग्राफ, डायग्राम, ये सारी चीज़ें होते हैं। तो तीन पार्ट हो गया, तीन सब्जेक्ट हो गए यहाँ पे। लेकिन आपको GS one में सबसे पहले ये समझना होगा कि डायरेक्ट आप मॉडर्न हिस्ट्री पे ध्यान दीजिए, क्योंकि जो वेटेज होते हैं मॉडर्न हिस्ट्री की ये ज़्यादा होती है और as comparison to medieval and ancient. Ancient medieval आपको प्रीलिम्स में ज़्यादा फोकस करना है, बट, uh, मेंस में अगर आप देखो तो मॉडर्न हिस्ट्री। ठीक है, मैं यहाँ आपको Shortcuts और डायरेक्ट टू द पॉइंट बता रही हूँ। इंडियन कल्चर भी है, तो history of country with a special reference to Bihar, और यहाँ पे बिहार, uh, हिस्ट्री का भी, मीन्स हिस्ट्री ऑफ बिहार भी आपको यहाँ पे पूछा जाता है। एक दो क्वेश्चन आपके बिहार से भी रिलेटेड होते हैं। तो अगर हम लोग बात करें तो नाइनटीन्थ जो मिड नाइनटीन सेंचुरी है, it means कि 1857 के बाद से जो है यहाँ पे आपको 1947 तक ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसी से आपका बिहार का भी हिस्ट्री पूछा जाता है और इसी से आपकी मॉडर्न हिस्ट्री से भी क्वेश्चन आते हैं। और मेनली क्वेश्चन आप लोग देखो कि जितने भी गांधीयन एरा का सत्याग्रह है, चाहे वो चंपारण सत्याग्रह हो, क्विट इंडिया मूवमेंट हो, या फिर आपका और भी सत्याग्रह है, चाहे इंडिविजुअल सत्याग्रह हो गया, तो ये सारे चीज़ों से आपके क्वेश्चन बनते हैं। साथ ही आप देखो कि introduction and expansion of western और टेक्निकल एजुकेशन, जो एजुकेशन सिस्टम हमारे देश में जिस तरीके से वेस्टर्न एजुकेशन आते गया है, मैकॉले की जो आपकी थ्योरी थी वो सारी चीज़ें पूछी जाती है। बिहार का क्या रोल है इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में, इससे क्वेश्चन तो आपको देखने को मिलेंगे ही। साथ ही संथाल अपराइजिंग बिहार में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, Birsa movement, Champaran Satyagraha, quit India movement. Chief features आपको बताना है मौर्यन और पॉल आर्ट का, और पटना कलाम पेंटिंग। देखिए जो इंडियन कल्चर है ना, इंडियन कल्चर में आपको तीन टॉपिक तो आपको ये एकदम से तैयार करनी है, पाल आर्ट, पटना कलाम पेंटिंग और मौर्यन आर्ट। इन तीनों को मिला जुला कर आप देखो कि हर साल रिपीटेड क्वेश्चंस आते हैं। साथ ही गांधी, टैगोर और नेहरू, इनका क्या रोल है। ठीक है, तो मैं यहीं पे आपको बता देती हूँ कि गांधी, टैगोर और नेहरू के ऊपर आपको छोटी-छोटी बुक देखने को मिलेगी। अगर आप लोग कोई पुस्तकालय, पुस्तकालय तो नहीं, जहाँ पे जो बुक भंडार होता है, बुक स्टोर होते हैं, वहाँ पे अगर आप लोग जाओगे तो नेहरू, गांधी और ये जो आपके टैगोर है, इनके ऊपर आपको छोटी सी बुक, पतली सी बुक होती है जिसमें पचास साठ पेजेस होते हैं, वो आप लोग परचेज़ कर सकते हो। या फिर आप लोग फ्लिपकार्ट, अमेजोन में भी देख लेना कि इस तरीके का बुक आपको देखने को मिलेगा कि इनके ऊपर जो है ना थोड़ी जीवनी होती है, इनसे पूछा जाता है। तो थोड़ा एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, या तो टैगोर से होगा, या तो नेहरू से होगा, या तो गांधी से होगा। तो हर एक साल रिपीटेड करके होता है इन तीनों के बारे में, यानी कि पर्सनैलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप एक छोटी सी बुक होती है उसको आप लोग रेफर कर सकते हो। नहीं तो आप ये टॉपिक को छोड़ भी सकते हो क्योंकि आपको ऑप्शन दिए रहते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको सारे क्वेश्चन लिखने होते हैं। अभी आगे हम लोग बात करेंगे। मैं इस टॉपिक को पूरी तरीके से छोड़ चुकी थी, मैं इसके बारे में नहीं पढ़ी थी, ना ही नोट्स बनाई थी। सेकंड आती हूँ करंट अफेयर्स, जो नेशनल और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस है। तो करंट अफेयर्स के लिए क्या होता है कि मेंस में आपको लिखना होगा जो भी इश्यूज आएंगे, और मेनली आप करंट अफेयर्स में देखो तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में ज़्यादा पूछा जाता है। साथ ही आप देखो कि इंडिया का जो नेबरिंग कंट्री है उनके साथ रिलेशन कैसा है, जो करंट अफेयर्स में होता है ना उस समय जो आपकी बहुत हाईलाइटेड टॉपिक होती है उसके बारे में पूछा जाता है। जैसे अभी आप देखो कि इंडिया चाइना, इंडिया पाकिस्तान बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। हमारे समय में 2018 में जो मेरे पेपर में आया था उस समय इंडिया नेपाल बहुत न्यूज़ में था, इंडिया भूटान बहुत न्यूज़ में था, और यूएई के द्वारा इनविटेशन दिया गया था इंडिया को कि ओआईसी फॉरेन मिनिस्टर्स के जैसा। तो ये क्वेश्चन, ये टॉपिक था बहुत न्यूज़ में, तो उस समय ये मैं अंदाज़ा लगा ली थी कि हाँ इसी से रिले क्वेश्चंस आएंगे। तो इस बार आप अभी आप देखो कि इंडिया चाइना, क्योंकि गलवान वैली को लेकर काफ़ी इशूज़ था, तो इस तरीके से आप समझो कि इंडिया चाइना के बीच में रिलेशन पूछा जाएगा या इंडिया पाकिस्तान के बीच में रिलेशन पूछा जाएगा, तो ये होते हैं, ठीक है। एक इससे क्वेश्चन होता है और साथ ही साथ आपका ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन आते हैं जो भी आपके न्यूज़ में होते हैं, तो इसको ध्यान रखना है। और साथ ही साथ हाँ, मेरे टाइम में वो इंडिया अफगानिस्तान की भी रिलेशन आई थी, तो इस बार भी अफगानिस्तान आपका न्यूज़ में है, तो it may be asked, क्योंकि एक इंटरनेशनल आपका रिलेशन पूछा जाता है और एक हमारे कंट्री के साथ जो नेबरिंग कंट्रीज़ है उनके साथ जो कैसा रिश्ता है वो क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। स्टैटिस्टिक में अगर मैं देखूं तो इसमें जैसे कि मैं बीटेक होल्डर हूं तो मुझे कोई भी तरीके की प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हाँ मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक को फॉलो की थी, जिससे दस साल की क्वेश्चन को मैं सॉल्व कर ली थी, तो उससे क्या था कि मुझे एक आइडिया मिल गया था कि हाँ स्टैटिस्टिक्स में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन अगर आप लोग बीटेक होल्डर नहीं हो, आपकी इंजीनियरिंग अच्छी नहीं है, तो उसके लिए भी मैं बुक्स आपको बता दूंगी, वो बुक्स में आपको सफिशियंट क्वेश्चन मिल जाएंगे प्रैक्टिस करने के लिए, तो आप लोग प्रैक्टिस कर लेना। So this is all about the syllabus. ये Syllabus आपके माइंड में होना चाहिए, आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लो और टाइम टू टाइम आप देखते रहो तो याद हो जाएगा। Coming to my strategy for G S one completely book list के साथ, तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें सेक्शन वन में, तो आपको सेक्शन वन में थ्री क्वेश्चंस लिखने होते हैं और हर एक क्वेश्चन थर्टी थर्टी एट मार्क्स का होता है, ठीक है। टोटल आपको फाइव क्वेश्चंस या सिक्स क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिसमें से आपको चूज़ करना है तीन क्वेश्चन। तो बहुत आसान हो जाता है, आप कुछ टॉपिक छोड़ सकते हो, जैसे कि मैं हिस्ट्री से गांधी, नेहरू और टैगोर वाला टॉपिक छोड़ दी थी क्योंकि मुझे पता था कि सिर्फ तीन ही लिखने हैं, तो मैं उसमें टाइम वेस्ट क्यों करूँ, ठीक है। तो ये होता है स्मार्ट स्ट्रैटेजी, इसे भी आप लोग को बना के चलनी है। और बात करूँ हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर की, तो बुक लिस्ट में आते हैं for English medium and Hindi medium, मैं दोनों अलग अलग बताऊंगी तो ध्यान से सुनिएगा।
इंग्लिश मीडियम के लिए तमिलनाडु की जो हिस्ट्री की बुक है इलेवेंथ की और ट्वेल्थ की, वो मैं पूरी पढ़ी थी और यहाँ पे लेसन भी आपको मेरे चैनल पे देखने को मिलेगा। इलेवेंथ की पूरी है, ट्वेल्थ की स्टार्ट की हूँ बट कंप्लीट नहीं हुआ है। लेकिन ट्वेल्थ का आपका जो इंडियन नेशनल मूवमेंट है यानी कि मॉडर्न हिस्ट्री है वो कंप्लीट हो चुका है। एक पूरी सीरीज़ है डेढ़ घंटे की, उतना आप देख लोगे तो मोर देन सफिशियंट है आपके लिए। राही राजीव अहीर की बुक है स्पेक्ट्रम की, छोटू सी, वो इंग्लिश मीडियम वाले पढ़ सकते हैं क्योंकि काफ़ी बेहतर तरीके से दिया गया है और वही बुक हिंदी में भी आता है। तो अगर आप लोग ज़्यादा अच्छे तरीके से किसी भी टॉपिक को डेप्थ में जाना चाहते हैं, जैसे क्विट इंडिया मूवमेंट हो गई, आपके चंपारण सत्याग्रह हो गई, तो ये सारी टॉपिक इस बुक में बहुत अच्छे से दी गई है। तो मैं इसको फॉलो की हूँ, तो हिंदी मीडियम वाले बच्चे इसे भी फॉलो कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर मैं हिस्ट्री ऑफ बिहार के बारे में बात करूँ तो वो मैं फॉलो की थी, जो एक बुक में बताई थी ना नो योर बिहार, तो नो योर बिहार करके हिस्ट्री बहुत अच्छे से दिया गया है, तो मैं उससे इंग्लिश मीडियम के लिए बता रही हूँ, वो फॉलो की थी। हिंदी मीडियम के लिए बिहार एक परिचय करके आता है इम्तियाज़ अहमद, बहुत one of the best book माना जाता है हिंदी मीडियम के लिए, तो इसे ज़रूर आप लोग फॉलो करें। इससे क्या होगा कि आपकी हिस्ट्री में पकड़ बहुत अच्छी हो जाएगी और बिहार से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आते हैं वो आप आराम से लिख सकते हो, ठीक है। और हिंदी में भी आप तमिलनाडु की हिस्ट्री को बुक को फॉलो कर सकते हो और राजीव अहीर की जो स्पेक्ट्रम की बुक होती है उसे भी आप फॉलो कर सकते हो। सेक्शन सेकंड में आते हैं, यहाँ पे भी आपको तीन क्वेश्चन लिखना है, थर्टी एट मार्क्स के एक क्वेश्चन होते हैं, तो इसमें भी आपको चार पांच ऑप्शन मिल जाते हैं, तो क्यों इतना फिजूल टाइम देना, तीन क्वेश्चन ही आपको लिखना है, तो स्ट्रैटेजी बनाकर चलिए। मैं यहाँ पे स्ट्रैटेजी बनाकर चली थी कि हाँ दो क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन तो होता है कि इंडिया और नेबरिंग कंट्री के साथ कैसे रिलेशन है, तो वो जो हाईलाइटेड टॉपिक रहेगा, जैसे आपका अभी सिक्सटी सिक्स का मेंस होने वाला है, तो उस समय जो हाईलाइटेड टॉपिक होंगे ना हमारे देश में, जैसे सेवन नेबरिंग कंट्रीज़ है, चाहे पाकिस्तान हो, चाइना हो, नेपाल हो, भूटान हो, श्रीलंका हो, ठीक है, तो ये सब हम लोग देख कर चलेंगे कि न्यूज़ में कौन सा है। फिलहाल तो इंडिया चाइना बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, तो इसको आप लोग प्रिपेयर कर लो, ठीक है, for sixty six B P S C mains के लिए। और दूसरा होता है कि मैं इंडिया और जो इंटरनेशनल कंट्रीज़ हैं, दूर के कंट्रीज़ हैं, उनके साथ कैसा रिलेशन या कोई इशू है तो उसको लेकर हम लोग बात करते हैं। तो इंडिया यूएस आज के डेट में आप देखो कि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, साथ ही इंडिया अफगानिस्तान भी है क्योंकि यूएस अपनी ट्रूप्स को अफगानिस्तान से बाहर निकाल रहे हैं, तो आप लोग इस तरीके से टॉपिक को चूज़ करके प्रिपेयर कर सकते हैं। और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो कि काफ़ी न्यूज़ में होते हैं, जैसे आप देखो सार्क हो गए, बिम्स्टेक हो गए, तो आज के डेट में बिम्स्टेक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। मेरे टाइम में टू थाउजेंड नाइनटीन में आई ओ सी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, तो उससे क्वेश्चन पूछ लिया गया था। अभी आप देखो जैसे जी सेवन की मीटिंग हुई है तो मे बी इससे क्वेश्चन बन जाएंगे, तो जो भी आपका ऑर्गेनाइजेशन न्यूज़ में रहता है उससे क्वेश्चन बन जाते हैं। अब बात आता है कि पढ़े कैसे, कंप्लीट कैसे करें। तो vision ias की मैगजीन जो कि मैं एकदम बहुत अच्छे से फॉलो करती हूँ और आप लोग के साथ डिस्कस भी करती हूँ, तो मेरा काम इसी से हो गया था और मेरा बहुत अच्छे तरीके से करंट अफेयर्स इसी से कवर हो जाता है। साथ ही मैं लास्ट लेसन में भी बताई थी कि मैं न्यूज़पेपर बहुत अच्छे से पढ़ती हूँ, डेली हैबिट है मेरी न्यूज़पेपर की, तो मेरी काम उससे भी बन जाती है। लेकिन अगर आप लोग न्यूज़पेपर डेली नहीं पढ़ते हो तो इसमें कोई ऐसी नहीं है कि चिंताजनक की कोई बात नहीं है। आप लोग एक मैगजीन उठा लो करंट अफेयर्स की, चाहे वो vision ias की आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाती है, या फिर आप लोग को कोई और इंस्टीट्यूट की पसंद आती है ना, तो उसमें इंटरनेशनल रिलेशन जो होते हैं ना, I R वाला सेक्शन, उसको आप लोग ज़रूर फॉलो कर लीजिए, ठीक है।
सेक्शन थर्ड में आते हैं, यहाँ पे स्टैटिस्टिक्स की बात होती है और स्टैटिस्टिक्स में आपको दो क्वेश्चन लिखने होते हैं। ये आपका thirty six marks marks each होता है। सबसे बेस्ट स्ट्रैटेजी जी एस वन में मार्क्स लाने का होता है कि आप स्टैटिस्टिक्स के ऊपर जो 72 मार्क्स के क्वेश्चन हो गए दोनों मिलाकर, अगर इस पर आप पकड़ बना लिए, अगर आपका जी एस वन में 300 से 72 आपका दोनों क्वेश्चन सही हो गए तो इट मीन्स कि आपके मार्क्स आने की चांसेस ज़्यादा है as comparison to G S two. आप सबकी मार्कशीट देखे होंगे, मेरी भी मार्कशीट देखे होंगे, जी एस टू में कम मार्क्स होता है as comparison to G S one. तो जी एस वन की जो ये स्टैटिस्टिक होने है, होती है ना, जिसकी अच्छी होती है वो मार्क्स ज़्यादा फेच कर लेते हैं, तो आप लोग इस पर ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। अगर आप लोग की इंजीनियरिंग किए हो और बीटेक मीन्स आपकी अगर मैथ्स अच्छी है तो आप लोग सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक जो के बी सी नैनो के आती है फॉर इंग्लिश मीडियम, आप लोग इसको फॉलो कर सकते हो। हिंदी माध्यम वाले बच्चों के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, तो उनके लिए एक बुक आता है स्टैटिस्टिक्स फॉर बिहार है ये, सॉरी यहाँ पे मिस हो गया, statistics for Bihar, BPSC, Bihar नहीं है बीपीएससी है, बाई एल के झा। तो ये एल के झा की पब्लिकेशन है, ये आपको आराम से अवेलेबल हो जाएगा, ऑनलाइन भी मिल जाती है, छोटी सी बुक है, आई थिंक ये वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की है। तो ये हिंदी मीडियम में आपको मिल जाएगा, तो आप लोग इससे प्रैक्टिस कर सकते हो। इंग्लिश मीडियम में भी ये मिल जाता है, तो अगर आप लोग को लगता है कि नहीं आप लोग को ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है, आप लोग को इसमें कॉन्फिडेंट नहीं आ रहा है, तो आप लोग इसको ज़रूर लेकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। हर एक तरीके के क्वेश्चन इसमें होती है और सेम पैटर्न यहाँ पे फॉलो किया जाता है जो यूपीएससी, बीपीएससी के मेंस में आपको देखने को मिलेगा। ओके, सो ये पूरी डिटेल बुक लिस्ट है हिंदी और इंग्लिश मीडियम के लिए। आई डोंट थिंक कि आपको कहीं से भी प्रॉब्लम हुआ होगा बुक लिस्ट के लिए। देखिए, मेरी सबसे पहली स्ट्रैटेजी यही होती थी कि मैं सोर्सेज कम रखूँ और एक सब्जेक्ट के लिए एक ही बुक रखूँ। दो चार बुक के लिए मैं पीछे कभी नहीं भागी और एक बुक को मल्टीपल टाइम्स में रिवाइज़ की, तो वो मुझे बहुत फ़ायदा दिया। और इतने टाइम भी नहीं होते हैं और इतना एनर्जी भी नहीं होता है कि हम लोग दस बुक के पीछे अपनी एनर्जी वेस्ट करें, वो इन्वेस्ट नहीं होता, वो वेस्ट ही हो जाता है। तो एक स्मार्ट स्ट्रैटेजी मैं बता रही हूँ कि ये जो मैं Syllabus आप लोग के साथ डिस्कस की हूँ, ये Syllabus आप देख लो कि कैसे आप लोग को कवर करनी है। और साथ ही साथ एक चीज़ ध्यान रखिए कि यहाँ पे आपको ऑप्शन क्वेश्चंस मिल जाते हैं कि चार में से आपको तीन लिखना है, छः में से आपको तीन लिखना है, तो आप छांटने के लिए भी रहो कि जो टॉपिक पे आपका पकड़ नहीं है ना उस टॉपिक को छोड़ दो आप लोग। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक जो के बी सी नैनो का आता है वो मेंस के लिए आप लोग ज़रूर ले लो, उससे क्या होगा कि काफ़ी हद तक आपको फ़ायदा हो जाता है, समझ में आ जाती है चीज़ें कि हाँ कहाँ से कैसे आपको पढ़ना है, क्वेश्चन कैसे आते हैं। क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जब आप सॉल्व करोगे ना तो आप जब मेन्स में बैठोगे तो आपको बहुत हद तक आइडिया हो जाएगा कि हाँ कैसे क्वेश्चन आते हैं। और मेन्स आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करते रहिए, ये आप लिखिए, आपको पता चलेगा कि हाँ कैसे लिखना है नहीं लिखना। आप लोग को लगता है कोई टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। मैं कोई भी टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन नहीं की थी, मैं अपनी स्ट्रैटेजी बताती हूँ। मैं डेली टारगेट रखती थी कि दो तीन क्वेश्चन लिख लूँ, ठीक है। तो दो तीन क्वेश्चन लिखने का रहता है, मैं खुद से ही लिखती हूँ। जब आप खुद से लिखोगे ना तो आपको खुद ही धीरे धीरे आइडिया होते जाएगा कि आपकी कहाँ गलती है। और नेट में आप सर्च कर सकते हो, किसी भी टॉपर का क्वेश्चन मिल जाता है, आंसर शीट मिल जाती है, तो मैं उसके थ्रू जो है अपने आंसर को इम्प्रूव करती हूँ। एक अच्छा स्टैंडर्ड आंसर में क्या होना चाहिए वो चीज़ें जब आप समझ जाओगे ना तो इन आंसर का फॉर्मेट होता है इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन। तो इस चीज़ में आपको क्या-क्या लिखने हैं, अगर आपकी कंटेंट अच्छी होगी तो आपको मार्क्स डेफिनेटली अच्छे मिलेंगे। फाइन, तो ये this is all about G S one strategy.
आई होप कि आपको ये स्ट्रैटेजी अच्छी लगी हो और हेल्पफुल भी हो। ज़्यादा बुक्स के पीछे नहीं भागना है, मैं आपको हमेशा कह रही हूँ, क्योंकि ये, ये बहुत ईजी होता है कि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में भी आराम से निकाल सकते हो। तो मैं उसके लिए भी अलग से वीडियो बनाऊंगी। नेक्स्ट आपका कल आएगा जी एस टू के ऊपर इसी तरीके से बुक लिस्ट। अगर आप लोग को और भी कोई क्वेरीज है तो आप लोग ज़रूर क्वेश्चन कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि उसी से मैं हेल्प, मुझे हेल्प मिलता है और मैं इकट्ठे करके सारे जो वीडियोज़ है उसमें मैं क्वेश्चन कोशिश करती हूँ कि आपके सारे क्वेरीज़ का आंसर दे सकूँ। आगे आने वाली सीरीज़, ये सीरीज़ बहुत लंबा चलने वाला है, जिसमें आपकी छोटी छोटी क्वेश्चन का जवाब भी मैं ज़रूर दूँगी, ठीक है। तो आज के लिए बस इतने ही रखते हैं, मिलते हैं कल हम लोग इसी टाइम पे। डेली आपको ग्यारह बजे ये लेसन देखने को मिलेगा। तो अगर आप लोग को BPSC से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हैं तो आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, जिससे आपको डेली बेसिस पे यहाँ पे लेसन मिले और आपकी जो क्वेरीज है, मन में जो शंका है, गाइडेंस की कमी है, वो सब मैं यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर सकूँ। तो मिलती हूँ कल इसी टाइम पे। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.